पानी में नियान का चश्मा खो गया था, इसीलिए उसे ठीक से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। गुजी नियान को उसके कपड़े ठीक करने के लिए बोलता है तो नियान को लगता है कि वो आ, मतलब गंदे नज़र से उसे देख रहा था, इसीलिए वो उसे बदतमीज़ कह देती है। तब गोजी वाज लाइक, एक तो वो उसकी वजह से पानी में गिरा, फिर वो उसकी जान बचाई, अब उससे उसको गालियाँ भी सुननी पड़ रही है। नियान कहती है इसमें उसकी कोई गलती नहीं है, अगर वो पहले से ही उसकी बातें ध्यान से सुनता, अच्छे से बात करता तो वो उसे थोड़ी ना ऐसे खींचने जाती। गुजी के लिए अब बहुत हो चुका था, वो नियान से बात भी नहीं करना चाहता था। ऐसे में नियान गुजी से थैंक यू कहती है। नियान के मुंह से एक बार थैंक यू शब्द सुन के गुजी को जैसे विश्वास नहीं हो रहा था कि नियान उसे थैंक यू भी बोल सकती है। कंफर्म होने के लिए वो कहता है, क्या कहा उसने, उसे ना सुनाई नहीं दिया। नियान भी तब उसे दोबारा थैंक यू कहती है। गुजी तब खुश होके नियान के सर पे ऐसे करके चला जाता है। नियान को तब यू सा फील होने लगता है। नियान को कुछ भी ठीक से दिखाई नहीं दे रहा था, इसीलिए चलते वक्त कभी वो गिर जा रही थी, कभी वो दूसरों के कमरे में चली जा रही थी, फिर बहुत मुश्किल से वो अपने कमरे तक आती है। वह गुजी नियान के बारे में सोच रहा था। उसे बिना चश्मे का नियान पसंद आया था। अगले सीन में हम देखते हैं जाओ मिंग शियाचुन से माफ़ी मांगने आता है। वो कहता है अगर उसे पहले से पता होता कि वो एक लड़की थी तो वो उसके साथ कभी ऐसे बदतमीज़ी से पेश नहीं आता और आगे से वो उसे एक लड़की की तरह ही ट्रीट करेगा। शियाचुन कहती है क्या मतलब है उसका कि वो एक लड़की की तरह ट्रीट करेगा उसे, क्या फ़र्क पड़ता है कि वो एक लड़का ना हो के एक लड़की है। जाओमिंग कहता है वो लड़कियों पे कभी हाथ नहीं उठाता। शियाचुन को उसकी ये बात बहुत अच्छी लगती है। अगले सीन में हम देखते हैं नियान के पापा हॉस्टल के सामने बैठ के अपना लंच कर रहे थे। दरअसल वो अभी यहीं से ज़्यादातर पैसेंजर उठाते थे। गुजी अपने घर जा रहा था तो उसे देख के नियान के पापा उसे पुकारते हैं। पता नहीं क्यों पर बार बार नियान के पापा को गुजी के सामने अपना इंट्रोडक्शन देना पड़ता था। गुजी हर बार उन्हें भूल जाता था। गुजी अपने कार से ही घर जाता पर नियान के पापा के एक बार बोलने से वो उनके साथ टैक्सी में जाने के लिए राजी हो जाता है। रास्ते में जाते जाते उनके बीच नियान के बारे में बात होती है। नियान के पापा गुजी से पूछते हैं नियान क्लास में कैसी रहती है, पढ़ाई कैसी चल रही है उसकी, वगैरह वगैरह। गुजी भी नियान की तारीफ ही करता है। गुजी को पता चलता है नियान के पापा कितने कंसर्न थे नियान के लिए, वो कितना सोचते थे उसके बारे में। गुजी उनसे कहता है उन्हें नियान को बता देना चाहिए उसके मेडिकल कंडीशन के बारे में, पर नियान के पापा कहते हैं वो उसे इस वक्त नहीं बता सकते क्योंकि हर चीज़ की एक सही वक्त होता है। अगर वो इस वक्त नियान को बता देंगे तो वो ज़्यादा टेंशन करने लगेगी और ये उसके सेहत के लिए अच्छा नहीं होगा। गुजी के पापा जिस तरह से गुजी पे प्रेशर डाला करते थे उस हिसाब से गुजी के पापा के कंपैरिजन में नियान के पापा गुजी को बहुत अच्छे लगते हैं। उसके हिसाब से नियान बहुत लकी थी जो उसे इतना अच्छा पापा मिला। वहाँ नियान को बार बार खांसते हुए देख येशिंग उसके लिए गर्म पानी लेके आता है। पहले वो उसका बुखार चेक करता है। फिलहाल तो उसे कोई बुखार नहीं थी, फिर भी वो अपने बैग से उसे एक नॉर्मल दवाई देता है जो कि वो अपने मॉम के लिए रखा करता था हर वक्त अपने पास। अगले सीन में हम देखते हैं सबके सामने तो नियान एक कूल मॉनिटर बनने की कोशिश करती है, दिखाती है कि वो कितनी स्ट्रिक्ट है, पर अंदर ही अंदर वो बहुत डरी हुई थी। मतलब क्लास में सब गुंडे टाइप के लड़के थे और उसने कभी भी ऐसे किसी पे हुकूमत नहीं चलाई, तो ऑब्वियसली उसे डर तो लगना ही था। अगले क्लास में नियान सबको इंग्लिश पढ़ा रही थी, पर क्लास में किसी को भी इंग्लिश समझ में नहीं आता था और ना ही वो पढ़ना चाहते थे। जाओमिंग उठ के कहता है अगर उसे इंग्लिश आती है तो वो ज़रा पढ़ के सुनाए। नियान पढ़ के सुनाती है, फिर भी जाओमिंग को विश्वास नहीं होता। वो कहता है इसकी क्या गारंटी है कि वो सही पढ़ रही थी, वो तो गलत भी पढ़ सकती है ना, वैसे भी किसी को कहाँ आता है इंग्लिश इस क्लास में। पर नियान के अलावा भी इस क्लास में और एक अच्छा स्टूडेंट था और वो था येशिंग। वो कहता है नियान ने एकदम सही पढ़ा था। इसके बाद जाओमिंग और क्या ही बोलता। अब जब क्लास में इनकी चलने नहीं वाली थी तो ये लोग क्लास बंक करने की सोचते हैं। ये लोग पेट दर्द का बहाना देने वाले थे और किसी के पूछने पे ये लोग फूड पॉइजनिंग का रीज़न देने वाले थे। अगले दिन नाम प्रेजेंट करते वक्त नियान जाओमिंग और उसके दो चेले को नहीं देख पाती। इस बंदे से उसे पता चलता है उन तीनों को फूड पॉइजनिंग हुई थी, इसीलिए वो नहीं आ पाए। यूशी भी क्लास में नहीं आई थी क्योंकि उसने पार्ट टाइम जॉब लिया था। बाद में वो नियान को फ़ोन करके बताती है कि आगे से उसके लिए मॉर्निंग क्लास करना पॉसिबल नहीं होगा। एक्चुअली योशी पैसों के लिए काम नहीं कर रही थी, उसके लिए अपने क्रश के साथ टाइम स्पेंड करना ही सबसे बड़ी बात थी। बाद में ये बंदा गुजी को सोते हुए देख नियान से कंप्लेन करता है। फिर सभी उसे बोलने लगते हैं आज पता नहीं क्यों नियान गुजी के सपोर्ट में बोलती है। वो कहती है गुजी की तबीयत ठीक नहीं है ना, इसीलिए वो सो रहा है। पर ये लोग क्यों इस बात को मान लेते, वो सब नियान को ब्लेम करने लगते हैं। वो सब कहते हैं कि गुजी उसका बॉयफ्रेंड है, वो उसका लवर है, इसीलिए उसके लिए सब कुछ छूट है। ऐसा तो नहीं चलेगा, अगर गुजी नहीं उठेगा तो वो सब भी नहीं पढ़ेंगे। फिर तो नियान को उसे उठाना ही पड़ता है। लेकिन गुजी तो सबको चौंका देता है। वो बिना किताब के ही इतने अच्छे से इंग्लिश बोलने लगता है कि सब के मुंह खुले के खुले रह जाते हैं। इवन नियान भी उससे इम्प्रेस हो जाती है। फिर गुजी सबसे पूछता है अब तो वो सो सकता है ना, और इतने अच्छे इंग्लिश बोलने के बाद बाकी तो मतलब कोई ऑब्जेक्शन कर ही नहीं सकते थे। वहाँ जियांग सर इन तीनों की खबर लेने आए थे और ये तीनों सर के सामने बहुत अच्छे से अपने पेट दर्द होने का एक्टिंग कर रहे थे। लेकिन सर जब इन्हें कॉलेज से निकाल देने की बात करते हैं तब इनका पेट दर्द चुटकी में चला जाता है। अगले सीन में हम देखते हैं गुजी के पापा उसके कॉलेज आते हैं उसके प्रिंसिपल से कुछ बात करने के लिए। वही वो नियान के पापा को भी देख पाते हैं एक झलक। एक्चुअली नियान के पापा गुजी के पापा के कॉलेज के फ्रेंड थे। वो तभी उनके गाड़ी का पीछा करते हुए उनसे बात करने जाना चाहते थे, पर मैनेजर बताते हैं कि उनकी मीटिंग का वक्त हो रहा है तो अभी वो नहीं जा सकते। अगले सीन में हम देखते हैं ये बंदा इन तीनों की पोजीशन देख के जाते हैं कि इनके आसपास कोई और भी है या फिर ये बस अकेले ही है। फिर ये जाके अपने बॉस को बताता है कि वो तीनों अकेले ही है तो उन्हें मारने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बाहर भी दो गुंडे खड़े थे बाकी स्टूडेंट्स को ये बोलने के लिए कि वो उनके काम में टांग ना लड़ाए, पर ये जल्दी से आके नियान को सारी बात बताता है। शियाचुन को पता चलते ही वो उनसे लड़ने के लिए चली जाती है। नियान एक मॉनिटर होके चुपचाप बैठी नहीं रह सकती थी, तो वो सबको कहती है उसके साथ चलने के लिए, पर ये तीन डरपोक जाने से मना कर देते हैं। येशिंग नियान को वहां जाने से मना करता है क्योंकि वो एक लड़की थी, पर नियान कहती है वो एक लड़की है तो क्या हुआ, उसका सबसे पहले फर्ज बनता है उसकी मॉनिटर की जिम्मेदारी निभाना। बाकी तीनों को जाते देख इन तीनों का भी ज़मीर जाग उठता है और ये भी हथियार लेके जाने लगते हैं। इन्हें जाते हुए देख गुजी भी इनके पीछे जाने लगता है। सबसे होशियारी की काम तो शियाचुन करती है। वो जाके मैकेनिकल स्टूडेंट्स को बताती है कि उनका एक स्पेशल क्लास लिया जाएगा, इसलिए वो सब अपनी अपनी टूल्स लेके उसके पीछे आए। वहाँ ये तीनों अकेले थे, फिर भी घबराए हुए नहीं थे। ये तीनों हमेशा से ही ऐसे हैं, जो होगा साथ में देख लेंगे, लड़ाई से इन्हें डर नहीं लगता था। और ये भी कॉन्फिडेंट थे क्योंकि आज उन्हें बचाने वाला भी कोई नहीं था। पर थोड़ी ही देर में ये लोग चले आते हैं। इनको देख के भी इन गुंडों को मतलब कोई डर नहीं लग रहा था। लेकिन जब शियाचुन मैकेनिकल स्टूडेंट्स के साथ आ जाती है पूरे प्रॉपर हथियार के साथ, तब इनकी फटने लगती है। सब चुपचाप अपना अपना हथियार रख के वहां से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद मैकेनिकल स्टूडेंट्स शियाचुन से पूछते हैं कि उसने तो कहा था कि यहाँ पे स्पेशल क्लास होने वाली है, तो फिर ये सब क्या था? तब शियाचुन उनसे माफ़ी मांगती है और उन्हें एक दिन ट्रीट देने की बात करती है। जाओमिंग अंदर से तो सबकी तरफ शुक्रगुजार था, पर ऊपर से वो समझाता है कि उसे मदद की कोई ज़रूरत नहीं थी। नियान को शायद जाओमिंग के अंदर की बातें समझ में आ गई थी, इसीलिए आज उसे उतना बुरा नहीं लगता उसकी बातों से। अगले सीन में हम देखते हैं नियान के पापा उसे कॉलेज से लेने आए होते हैं। उसे खुश देख के वो उससे पूछते हैं आज ऐसा भी क्या हो गया जो वो इतनी खुश लग रही है। नियान कहती है आज उसने सही मायने में एक मॉनिटर की जिम्मेदारी निभाई। नियान के पापा को उसकी बातें समझ में नहीं आती तो नियान कहती है उन्हें समझने की कोई ज़रूरत नहीं है। वहाँ येशिंग का जाओमिंग के भाई को पढ़ाना रंग लाया था। उसने एग्जाम में सारे क्वेश्चन के आंसर सही दिए थे। गुजी भी हर रोज नियान की नई नई हरकतों से इम्प्रेस्ड होता जा रहा था।
नियान को येशिंग से पता चला था जाओमिंग और उसके दो चेले अपनी गुजारे के लिए पार्ट टाइम जॉब करते थे। उसी पैसों से वो अपना घर चलाते थे, प्लस अपनी ट्यूशन फीस भी देते थे। इसीलिए वो लोग पढ़ने के लिए एक्स्ट्रा टाइम मैनेज नहीं कर पाते। इसी वजह से नियान उनके ऊपर छुप छुप के नजर रख रही थी उनके बारे में जानने के लिए। अगले दिन नियान जियांग सर के पास एक आइडिया लेके आती है। वो उनसे कहती है अगर स्टूडेंट्स के पढ़ाई में ग्रोथ लानी है तो उन्हें कुछ अलग करना होगा जिससे उनका पढ़ाई में इंटरेस्ट बढ़े। वो सर से एक कंपटीशन रखने की बात करती है। सर के लिए ये बात सुनने में तो अजीब लग रही थी क्योंकि पहले ऐसा कोई कंपटीशन नहीं हुई थी इस कॉलेज में, पर फिर भी उन्हें नियान पे भरोसा था, इसलिए उन्हें भी कोई ऑब्जेक्शन नहीं थी। बाद में वो इन दोनों से इस बारे में डिस्कस करती है। वो इन दोनों से कुछ इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए बोलती है, मतलब इस तरह के कंपटीशन कभी पहले हुआ था या नहीं, और अगर हुआ भी था तो किस तरह का पैटर्न था, कैसा था, वगैरह वगैरह। फिर ये दोनों अपने अपने काम पे लग जाते हैं। आखिर में इन्हें पता चलता है कि इस तरह के कंपटीशन इस कॉलेज में पहले कभी भी नहीं हुआ था। नियान बहुत लो फील करने लगती है। उसे समझ नहीं आता कि वो बाकी स्टूडेंट्स की पढ़ाई में कैसे मदद करेगी। येशिंग कहता है इस मामले में गुजी अच्छा सजेशन दे सकता है तो वो जाके गुजी से बात कर सकती है, जो कि नियान के लिए इम्पॉसिबल था।